उत्तर nagpur के मनपा आसी नगर जोन कार्यालय में आयोजित प्रभाग समिति की बैठक में बहुजन समाज पार्टी के दो नगर सेवक एक दूसरे से भिड़ गए। उनके बीच का विवाद इतना ज्यादा बढ़ गया कि दोनों के बीच धक्का मुक्की कुछ देर बाद ही मारपीट तक पहुंच गई।
प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार मनपा में बसपा के गुट नेता जितेंद्र घोड़ेसवार ने प्रभाग सात के बसपा नगर सेवक मोहम्मद जमाल की दाईं आंख पर जोरदार प्रहार किया, जिससे उन्हें चोट लग गई। यह घटना शुक्रवार की शाम करीब चार बजे हुई। मनपा चुनाव के पहले बसपा में जारी आपसी संघर्ष उफान पर पहुंचने से पार्टी को भारी नुकसान होने की आशंका भी नेता जता रहे हैं। सूत्रों के अनुसार आसी नगर कार्यालय में शुक्रवार की शाम साढ़े तीन बजे जोन सभापति की अध्यक्षता में निर्माण कार्यों के प्रस्तावों संबंधित फाइलों को लेकर प्रभाग समिति की बैठक आयोजित की गई थी। मीटिंग हॉल में नगर सेवकों की बैठक व्यवस्था के सामने ही अध्यक्ष की कुर्सी पर जोन सभापति वंदना चांदेकर और उनकी कुर्सी से लगी चेयर पर जोन के कार्यकारी अभियंता गिरीश वासनिक बैठे थे। इस दौरान मनपा में बसपा गुट नेता और प्रभाग छह के नगर सेवक जितेंद्र घोड़ेसवार पहुंचे। घोड़ेसवार कार्यकारी अभियंता वासनिक को कुर्सी से उठाकर सभापति के पास खुद बैठ गए। इस पर नगर सेवक मोहम्मद जमाल ने सभापति के समक्ष ऐतराज जताते हुए घोड़ेसवार के भी नगर सेवकों के साथ ही बैठने की बात कही। इस पर घोड़ेसवार ने पार्टी के पक्ष नेता होने का हवाला दिया। इसके बाद नगर सेवक जमाल और घोड़ेसवार के बीच विवाद शुरू हो गया। जब विवाद बढ़ते देख एक महिला नगर सेविका के पति बीच बचाव करते हुए मोहम्मद जमाल को दूसरी ओर लेकर जाने लगे। नगर सेवक मोहम्मद जमाल ने आरोप लगाया है कि इसी दौरान नगर सेवक घोड़ेसवार ने उनकी दाईं आंख पर ठूसा मार दिया, जिसके कारण आंख पर सूजन आ गई। यह देखकर अन्य नगर सेवकों और मनपा अधिकारियों ने दोनों को अलग-अलग किया। इसकी सूचना मिलने पर पांच पावली पुलिस भी जोन कार्यालय पहुंच गई। दोनों नगर सेवक भी थाने पहुंच गए, तब मामला शांत हुआ। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.